हेलो स्टूडेंट, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करेंगे UP board class nine English prose first chapter Tom Sawyer. यह जो चैप्टर है the adventures of Tom Sawyer novel से एडप्टेड किया गया है। इसके राइटर हैं मार्क ट्वेन। यह एक अमेरिकन राइटर हैं। मार्क ट्वेन को the father of American literature भी कहा जाता है। The adventures of Tom Sawyer यह जो नॉवेल है सन 1876 में लिखा गया था। इस चैप्टर में एक यंग लड़के के बारे में बताया गया है जिसका नाम टॉम है और टॉम एक शरारती लड़का होता है। टॉम जब छोटा था तो उसके माता-पिता का निधन हो गया था। टॉम के पालन पोषण के लिए उनकी मौसी आंटी पॉली उसे अपने घर ले आई थी। उसकी मौसी आंटी पॉली उसे बहुत ही प्रेम करती थी और उसका बहुत ही अच्छे तरीके से देखभाल करती थी, लेकिन टॉम के कुछ शरारत भरी कार्यों के कारण मौसी पॉली उसे सजा भी देती। डियर स्टूडेंट, इस चैप्टर के प्रत्येक पैराग्राफ को हिंदी में ट्रांसलेट करते हैं। First paragraph, this is Tom Sawyer, यह tom sawyer है। मौसी पॉली टॉम को आवाज़ लगाती है, टॉम नो आंसर। उसका नाम लेकर उसे पुकारती है लेकिन कोई जवाब नहीं मिलता है। Where can he be, where means कहाँ, can means सकना, ही मीन्स वह अर्थात टॉम, बी मीन्स होना। वेयर can he be, वह कहाँ हो सकता है। Aunt Polly asked herself, Aunt Polly उसकी मौसी हैं, आस्क्ड मीन्स कही, हर सेल्फ स्वयं से। Aunt Polly asked herself, मौसी पॉली स्वयं से कही। Where can he be, Aunt Polly asked herself, मौसी पॉली स्वयं से कही वह कहाँ हो सकता है। He must be somewhere here, must be means अवश्य होना चाहिए, समवेयर मीन्स कहीं, here means यहीं। He must be somewhere here, उसे अवश्य यहीं कहीं होना चाहिए। She went to the door, she means वो, वेंट मीन्स गई, टू मीन्स तक, द डोर मीन्स दरवाजा। She went to the door, वह दरवाजे तक गई। Looked out into the garden, looked out बाहर देखी, इनटू मीन्स में, द गार्डन बागीचे। Looked out into the garden बागीचे में देखी। And then shouted again, and means और, then means तब, शाउटेड आवाज़ लगाई, अगेन मीन्स दोबारा। एंड then shouted again, और तब दोबारा आवाज़ लगाई, टॉम टॉम, नो आंसर, कोई जवाब नहीं मिला। She went to the door, looked out into the garden and then shouted again, Tom Tom, no answer. वह दरवाजे तक गई, बाहर बागीचे में देखी और तब दोबारा वह आवाज़ लगाई, टॉम टॉम, कोई उत्तर नहीं मिला। The old lady stood there thoughtfully. The old lady, वह बूढ़ी महिला अर्थात मौसी पॉली, स्टूड मीन्स खड़ी थी, there means वहाँ, थॉटफुली मीन्स विचारपूर्वक यानी कुछ सोच रही थी। The old lady stood there thoughtfully, वह बूढ़ी महिला वहाँ विचारपूर्वक खड़ी थी। Suddenly she heard a sound behind her. Suddenly means अचानक, सी मीन्स वह, हर्ड मीन्स सुनी, अ साउंड एक आवाज, बिहाइंड मीन्स पीछे, हर मीन्स अपने। Suddenly she heard a sound behind her, अचानक वो अपने पीछे एक आवाज को सुनी। She turned round quickly, she means वह, टर्न्ड राउंड पीछे मुड़ी, क्विकली मीन्स शीघ्रता से। शी टर्न्ड राउंड क्विकली, वह शीघ्रता से पीछे मुड़ी। There was Tom near the cupboard door. There का प्रयोग है यहाँ पर, देयर का कोई मीनिंग नहीं होगा। वाज मीन्स था, टॉम, नियर मीन्स के पास, द कबर्ड, कबर्ड मीन्स होता है अलमारी, डोर मीन्स दरवाजा। There was Tom near the cupboard door, अलमारी के दरवाजे के पास टॉम था। There was jam all around his mouth. Jam means मुरब्बा, ऑल राउंड चारों तरफ, हिज मीन्स उसके, माउथ मीन्स मुंह। There was jam all round his mouth, उसके मुंह के चारों तरफ मुरब्बे लगे हुए थे। What have you been doing, Aunt Polly asked angrily. What means क्या, you means तुम, हैव बीन डूइंग कर रहे हो। What have you been doing, तुम क्या कर रहे हो। आंट पॉली आस्क्ड एंग्रीली, मौसी पॉली क्रोध में पूछा। When Tom did not answer, when means जब, did not answer जब उत्तर नहीं दिया। टॉम डिड नॉट आंसर, जब टॉम ने कोई जवाब नहीं दिया। शी वेंट ऑन, वह जारी रखी। क्या जारी रखी, यानी वह उसे डांटती रही। You have been stealing the jam again. You means तुम, टू स्टील मीन्स चुराना होता है, इसका present participle stealing, the jam means मुरब्बा, अगेन मीन्स फिर। You have been stealing the jam again, तुम फिर से मुरब्बे चुरा रहे हो। डोंट टेल मी, मुझसे मत कहना, दैट you हैवेंट, कि तुमने ऐसा नहीं किया। अर्थात मौसी पॉली ने कहा कि मुझसे अब मत कहना कि मैंने तुम्हें इसके लिए नहीं डांटा। Haven't I told you a hundred times to keep away from that cupboard. Interrogative sentence yes no questions है। I means मैं, टोल्ड मीन्स कही, you means तुम्हें, अ हंड्रेड टाइम्स सैकड़ों बार, to keep away, to keep away means होता है दूर रहना, फ्रॉम मीन्स से, that means उस, कबर्ड मीन्स अलमारी। Haven't I told you a hundred times, क्या मैं तुम्हें सैकड़ों बार नहीं कही, to keep away from that cupboard, कि तुम उस अलमारी से दूर रहा करो। Where's my stick, where means कहाँ, is means है, माई मीन्स मेरी, स्टिक मीन्स छड़ी। वेयर्स माई स्टिक, मेरी छड़ी कहाँ है। Aunt Polly took her stick, took means ली, हर मीन्स अपना, स्टिक मीन्स छड़ी। Aunt Polly took her stick, मौसी पॉली अपनी छड़ी ली। And raised it high, and means और, रेज्ड मीन्स उठाई, it means इसे अर्थात छड़ी को, हाई मीन्स ऊंचा, एंड रेज्ड it high और इसे ऊंचा उठाई। She was about to strike Tom hard, she means वह, was about to strike, was about वाला था, वाली थी, इसका सेंटेंसेज है यह। टू स्ट्राइक मीन्स होता है प्रहार करना, मारना, हार्ड मीन्स जोर से। She was about to strike Tom hard, वह टॉम को जोर से मारने ही वाली थी। डियर स्टूडेंट, यहाँ पे यह देखिए कि टॉम अपने मौसी पॉली को किस प्रकार चकमा देता है। Looked behind you aunty shouted Tom. Look means देखो, बिहाइंड मीन्स पीछे, you means तुम। Looked behind you aunty, aunty तुम अपने पीछे देखो। शाउटेड टॉम, टॉम ने चिल्लाया। Look behind you aunty shouted Tom, Tom ने चिल्लाया आंटी अपने पीछे देखो। Aunt Polly looked behind her, मौसी पॉली ने अपने पीछे देखा। This was Tom's chance, this means यह, वाज मीन्स था, टॉम्स टॉम के लिए, चांस मीन्स अवसर। This was Tom's chance, यह टॉम के लिए मौका था। He rushed out of the house, he means वह, रश्ड आउट बाहर भागा, ऑफ मीन्स से, the house means घर। He rushed out of the house, वह घर से बाहर भागा। He climbed over the fence, he means वह, क्लाइम्ड ओवर ऊपर चढ़ गया। द फेंस चार दीवारी, जो बाउंड्रीज होती है घर के आसपास। He climbed over the fence, वह चार दीवारी के ऊपर चढ़ गया। Soon he was far away. Soon means शीघ्र ही, ही मीन्स वह, वाज मीन्स था, फार अवे अत्यधिक दूर। Soon he was far away, शीघ्र ही वह दूर चला गया। Aunt Polly was angry but she had to laugh. Aunt Polly was angry, मौसी पॉली नाराज थी, but she had to laugh, किंतु उसे हंसना पड़ा। He is a bad boy, she said to herself. He is a bad boy, वह एक बुरा लड़का है। She said to herself, वह स्वयं से कही। बट I love him, किंतु मैं उसे प्रेम करती हूँ। He is my poor dead sister's boy. He means वह, इज मीन्स है, माई मीन्स मेरी, पुअर मीन्स गरीबी, डेड मीन्स मरी हुई, सिस्टर्स बहन का, बॉय मीन्स लड़का। He is my poor dead sister's boy, वह मेरी गरीबी मरी हुई बहन का लड़का है। And must look after him. Look after means होता है देखभाल करना। And must look after him, और मुझे उसे अवश्य देखभाल करना चाहिए। I don't like to hit him. I don't like, मैं पसंद नहीं करती हूँ, टू हिट हिम उसे मारना। I don't like to hit him, मैं उसे मारना पसंद नहीं करती हूँ। बट I have to, किंतु मुझे ऐसा करना पड़ता है। If I don't punish him, यदि मैं उसे दंडित नहीं करूँगी। He will grow up lazy and wicked. Lazy means आलसी, विक्ड मीन्स दुष्ट। He will grow up lazy and wicked, वह आलसी और दुष्ट हो जाएगा। If I don't punish him he will grow up lazy and wicked, यदि मैं उसे सजा नहीं दूंगी तो वह आलसी और दुष्ट हो जाएगा। Yes I must be strict, हाँ मुझे सख्त होना चाहिए। आंट पॉली साइग्ड, मौसी पॉली गहरी सांस ली। I will have to punish him for stealing the jam. I will have to punish him, मुझे उसे दंडित करना पड़ेगा। फॉर स्टीलिंग द जैम, मुरब्बे चुराने के लिए। I will have to punish him for stealing the jam, मुझे उसे मुरब्बे चुराने के लिए दंडित करना पड़ेगा। बट how, किंतु किस प्रकार। I know tomorrow is Saturday. I know मैं जानती हूँ, टुमारो is Saturday कल शनिवार है। And there's no school on Saturdays और शनिवार के दिन विद्यालय नहीं चलता है। The boys have a holiday लड़कों की छुट्टी होती है। But I will make Tom work लेकिन मैं टॉम से कार्य कराऊंगी। That will punish him वही उसकी सजा होगी। The next day was Saturday अगला दिन शनिवार था। The school was shut विद्यालय बंद थे। All the boys in the village were free. All means सभी, बॉयज मीन्स लड़के, इन मीन्स में, द विलेज मीन्स गांव, वर मीन्स थे, फ्री मीन्स स्वतंत्र। All the boys in the village were free गांव के अन्य सभी लड़के स्वतंत्र थे। It was a beautiful day यह एक सुनहरा दिन था। The sun was shining सूर्य निकल रहा था। And the birds were singing और चिड़िया चहचहा रही थी। Trees and flowers looked so fresh and lovely पेड़ और उनके फूल ताजे और सुंदर दिखाई दे रहे थे। Tom of course wanted to going swimming. Of course means वास्तव में, वांटेड मीन्स चाहता था, टू गो जाना, स्विमिंग तैरने के लिए। Tom of course wanted to go swimming वास्तव में टॉम भी तैरने के लिए जाना चाहता था। All the others boys were going. All means सभी, द अदर मीन अन्य, बॉयज मीन्स लड़के, वर गोइंग जा रहे थे। All the other boys were going अन्य सभी लड़के जा रहे थे। इस चैप्टर का नेक्स्ट पार्ट वीडियो देखने के लिए थंबनेल पर क्लिक करें या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया उस पर जाके क्लिक करें। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को हमारी तरफ से शुभकामनाएं।